jmm तो कह रही है कि हाँ बाहरी को दिया मौका, एक आदिवासी का वोट आ, काट दिया सीट, बोला bjp का यही असल चेहरा है।
कि मेरे पूर्वज इसी झारखंड के लातेहार जिला के बरवाडी के रहने वाले थे। हमारे अपने दादाजी रोजी रोटी के खोज में झारखंड पलायन का दंश झेल रहा है, उसी का शिकार होकर के वो अंबिकापुर गए। वहाँ कुछ दिनों तक कामकाज करने का प्रयास किया। बाद में वो उत्तर प्रदेश चले गए, वहाँ यूपी कोऑपरेटिव शुगर मिल में नौकरी की और नौकरी करने के बाद वहीं रिटायर हुए, वहीं घर बना लिए। तीन पीढ़ियाँ हमारी वहाँ ज़रूर रह रही हैं, लेकिन मूल रूप से हम लोग इसी झारखंड के भूमि के रहने वाले हैं। हमारे
लेकिन क्या लग रहा है कि चुनाव होगा यहाँ rajsabha का, क्योंकि तीसरे उम्मीदवार ने भी अपना पर्चा खरीद लिया है, हरिहर महापात्रा, वो किसका कैंडिडेट है? लोग तो यही कह रहे हैं कि वो भाजपा की सदस्यता ले चुके हैं 2017 में।
इसी प्रकार का भ्रष्टाचार करके, इस प्रकार का ट्रेडिंग करके अगर वो चाहते हैं कि वो कुछ कर पाएंगे तो ये संभव नहीं। आज के भारत में ये संभव नहीं लगता।
झारखंड में खाली हुए rajsabha के दो सीटों पर bjp ने अपने एक उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। प्रदेश महामंत्री pradeep verma जी को उन्होंने उम्मीदवार बनाया है। bjp के पास जो संख्या है वो फिलहाल एक को जिताने के लिए सफिशियंट है और उनके अलावा भी अतिरिक्त जित वोट उनके पास हैं। तो क्या इस बार वोटिंग होगी या सीधे प्रमाण पत्र दिया जाएगा? हमारे साथ pradeep verma जी हैं। पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो सर कि आपने पार्टी का दिल जीत लिया, उम्मीदवार बन गए। लेकिन आपके उम्मीदवार बनने से किसी की नाराज़गी भी हो सकती है, ऐसा आपको लग रहा है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी, आदरणीय गृह मंत्री अमित शाह जी और हमारे प्रदेश के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी जी, संगठन मंत्री जी, माननीय अर्जुन मुंडा जी, श्रीमती अन्नपूर्णा देवी जी और सभी हमारे राष्ट्रीय और स्थानीय नेतृत्व के प्रति जिन्होंने मेरे जैसे एक साधारण कार्यकर्ता के ऊपर ये भरोसा दिखाया कि इतना बड़ा दायित्व देने का निर्णय लिया। मैं, मेरे पास शब्द नहीं है पांडे जी, मैं किन शब्दों में आभार व्यक्त करूं।
लोकसभा में भी लोग आपको उम्मीदवार के तौर पे देखते थे, कभी चतरा से डिस्कशन होता था, कभी रांची से नाम जाता था आपका। अचानक से rajsabha मिलना, ऐसा मतलब आपने सोच रखा था कि ऐसा भी तोहफा मिल सकता है?
देखिए, पार्टी के लिए कई दायित्वों पे मैंने काम किया। 2011 से तो दायित्व पे रह गया और उन्नीस सौ बानवे से मैं पार्टी से जुड़ा रहा। 2011 से तो सीधे दायित्व पे रहा, दो बार प्रदेश मंत्री रहा, उपाध्यक्ष रहा, दूसरी बार प्रदेश का महासचिव हूँ। तो झारखंड के अलग-अलग क्षेत्रों में काम करने का हमेशा पार्टी ने अवसर दिया, तो स्वाभाविक रूप से एक राजनीतिक कार्यकर्ता को प्रत्याशी के रूप में, उम्मीदवार के रूप में लोग देखते हैं। कार्यकर्ताओं की भी कई बार इच्छा होती है कि भाई ये कार्यकर्ता बहुत मेहनत कर रहा है तो इसको प्रत्याशी उम्मीदवार बनना चाहिए, तो वो स्वाभाविक था। और जहाँ तक राज्यसभा का उम्मीदवार बनने का विषय, मैं सही में बता रहा हूँ पांडे जी, मुझे इसकी अपेक्षा नहीं थी। भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी माँ की तरह होती है और अपने सभी बच्चों का वो ध्यान रखती है। उसी प्रकार से पार्टी ने जिस प्रकार से मेरा चयन किया, मुझे राज्यसभा का उम्मीदवार बनाया, ये मेरे कल्पना में नहीं था। सही अर्थों में मेरे कल्पना में नहीं था।
आदित्य साहू, उसके बाद आप, लेकिन jmm तो कह रही है कि हाँ बाहरी को दिया मौका, एक आदिवासी का वोट आ, काट दिया सीट, बोला bjp का यही असल चेहरा है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय राजनीति दल है, हम सर्वजन की पार्टी हैं। कभी भी इस प्रकार के संकीर्ण मानसिकता को लेकर के हमारे पार्टी का जो मैकेनिज्म है, जो चयन प्रक्रिया है, वो विचार नहीं करती है। हम पूरी समग्रता से कई विषयों को ध्यान में रख करके पार्टी के उम्मीदवारों का चयन करते हैं। और जहाँ तक ये आरोप लगाने वाले लोग हैं, उनको याद होना चाहिए ये वही लोग हैं जिन्होंने झारखंड को लूटने वालों को लेके आए। के डी सिंह को ला करके कौन सा झारखंड का उन्होंने उपकार किया राज्यसभा में भेज करके, झारखंड के लिए क्या किया उनके उम्मीदवार के डी सिंह ने, इसका जवाब देना चाहिए। यहाँ झारखंड के लूटने वालों को वो कदर करते हैं। अभिषेक पिंटू, आर्किटेक्ट विनोद सिंह, ऐसे लोग उनके प्रिय बन जाते हैं। और झारखंड में पिछले 32 वर्षों से सक्रिय राजनीति में कार्य करने वाला कार्यकर्ता उनको बाहरी नजर आता है, तो ये उनका दुर्भाग्य है। और जहाँ तक ये प्रसंग आपने उठाया तो मैं बता दूं कि मेरे पूर्वज इसी झारखंड के लातेहार जिला के बरवाडी के रहने वाले थे। हमारे अपने दादाजी रोजी रोटी के खोज में झारखंड पलायन का दंश झेल रहा है, उसी का शिकार होकर के वो अंबिकापुर गए। वहाँ कुछ दिनों तक कामकाज करने का प्रयास किया। बाद में वो उत्तर प्रदेश चले गए, वहाँ यूपी कोऑपरेटिव शुगर मिल में नौकरी की और नौकरी करने के बाद वहीं रिटायर हुए, वहीं घर बना लिए। तीन पीढ़ियाँ हमारी वहाँ ज़रूर रह रही हैं, लेकिन मूल रूप से हम लोग इसी झारखंड के भूमि के रहने वाले हैं। हमारे पूरा परिवार झारखंड में रहता है। हमारे पुत्र का विवाह यहीं झारखंड में गढ़वा में हुआ है। हमारा कजन आज लेस्लीगंज में मुखिया है सरकार का, तो पूरा तंत्र है, उनको पता लगाना चाहिए। तो कोई भी बात कहने से पहले थोड़ा चीज़ों को गंभीरता से समझ करके कहना चाहिए। और मैं तो कहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी में फिर से दोहरा रहा हूँ, कार्यकर्ताओं को दायित्व दे, देते समय एक बड़ा वैज्ञानिक मैकेनिज्म है, उसका प्रयोग करके कई स्तर पे चयन प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद प्रत्याशी तय होते हैं। इस प्रकार की छोटी चीज़ों को हम ध्यान में नहीं रखते।
लेकिन क्या लग रहा है कि चुनाव होगा यहाँ राज्यसभा का, क्योंकि तीसरे उम्मीदवार ने भी अपना पर्चा खरीद लिया है, हरिहर महापात्रा, वो किसका कैंडिडेट है? लोग तो यही कह रहे हैं कि वो भाजपा की सदस्यता ले चुके हैं 2017 में।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी आज की जो भाजपा है, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व की भाजपा है, उसमें इस प्रकार की चीज़ें होना तो दूर, उसकी कल्पना भी कोई नहीं कर सकता है। जो आंकड़े हैं वो बड़े स्पष्ट हैं। यूपीए के पास एक सदस्य को चुन करके राज्यसभा में भेजने का आंकड़ा है, एनडीए के पास आंकड़ा है कि वो एक सदस्य को चुन के, बड़ा स्पष्ट है। दो के अलावा तीसरे की गुंजाइश ही नहीं है। अगर कुछ लोग प्रयोग कर रहे हैं तो ये नरेंद्र भाई मोदी का भारत है। यहाँ अब किसी भी प्रकार का भ्रष्टाचार करके, इस प्रकार का ट्रेडिंग करके अगर वो चाहते हैं कि वो कुछ कर पाएंगे तो ये संभव नहीं। आज के भारत में ये संभव नहीं लगता। ये नर
आज ही के भारत में आप लोगों ने दो सीट भेजा था, आपको याद होगा, रघुवर जी मुख्यमंत्री हुआ करते थे, किस तरीके से पॉइंट में जिताकर अपने उम्मीदवार को आपने भेजा था।
देखिए, वो वो समय अलग था, उस समय इतना डिफरेंस नहीं था, बहुत मामूली मतों का डिफरेंस और स्वाभाविक रूप से उस समय जो चुनाव हुए थे, निर्दलियों की संख्या बहुत थी, तो कई प्रकार की चीज़ें हुई थी और बड़े फेयर तरीके से चुनाव हुए थे और उसमें एक फ्रैक्शन मतों से जीत करके वो गए थे। किसी भी प्रकार की ये ट्रेडिंग करना ये भारतीय जनता पार्टी के स्वभाव में कभी नहीं रहा है। वर्तमान में आंकड़े सिर्फ दो के लिए ही हैं।
एक आखिरी सवाल है मेरा, पहला राशि आप अपने मद का कहाँ खर्च करना चाहेंगे? कभी क्या सोचा है कि ये काम हमको सबसे पहले करना है?
देखिए, मैं कहता हूं कि झारखंड असीम संभावना वाला प्रदेश है और झारखंड के जो लोग हैं वो प्रतिभा में देश के किसी भी हिस्से में निवास करने वाले लोग से अधिक प्रतिभाशाली है, चाहे खेल का क्षेत्र हो, चाहे साहित्य का क्षेत्र हो, उद्यम का क्षेत्र हो, हर क्षेत्र में झारखंड के लोगों ने अपनी प्रतिभा का लोहा पूरे देश को मनवाया है। झारखंड में एक अनुकूल वातावरण बने जहां हर व्यक्ति के लिए संभावना हो, संसाधन के अभाव में हमारी प्रतिभाएं निखरने से रुक न जाएं, ऐसा एक वातावरण चाहिए। बाकी फंड इशू करना तो बड़ा छोटा सा काम होता है सांसद के लिए। सबसे बड़ा काम मेरी समझ से ये है कि देश की सबसे बड़ी पंचायत में खड़ा होकर के अगर झारखंड की जनता की हम आवाज़ बन सकें, झारखंड के लिए ऐसी नीतियां बनाने में भूमिका निभा सकें जो झारखंड को दूरगामी परिणाम देगी, तो हम समझते हैं बड़ी भूमिका होगी। बाकी फंड तो आवश्यकता के हिसाब से राज्यसभा सांसद के लिए कोई रोक नहीं होती, जहां ज़रूरत है वहां चीज़ें की जाती हैं। लेकिन बड़ी भूमिका ये होती है जब हम राज्य की पॉलिसी मेकिंग में अपनी भूमिका निभाते हैं।
शुक्रिया। कह रहे हैं नीयत साफ होनी चाहिए, पॉलिसी मेकिंग ऐसी होनी चाहिए जिसमें हर लोगों को उसका लाभ मिल सके। कोई अपने आप को ये ना सोचे कि झारखंड में है तो इस चीज़ का अभाव है। झारखंड की आवाज़ बनने की कोशिश करूंगा। अब देखिए, कल ही पता चल पाएगा कि इस बार rajsabha का चुनाव होगा, वोटिंग होगी या सीधे दो उम्मीदवारों को प्रमाण पत्र दे दिया जाएगा। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.